नमस्कार, मैं हूं अनिल और आप देख रहे हैं MMC news. धान का कटोरा कहे जाने वाला पूर्व कैबिनेट मंत्री ओम प्रकाश सिंह का पैतृक Sevary तहसील क्षेत्र में मात्र 3 धान क्रय केंद्र प्रस्तावित होने से किसानों में असंतोष व्याप्त है, जिससे खिन्न होकर शुक्रवार को दर्जनों किसानों ने उप जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपकर किसानों ने चेतावनी दिया कि यदि धान क्रय केंद्र गोड़सरा को क्रय केंद्र नहीं बनाया गया तो मजबूर होकर क्षेत्रीय किसानों को प्रदर्शन करने को बाध्य होना पड़ेगा। बताते चले कि पिछले 20 वर्षों से साधन सहकारी समिति गोड़सरा धान क्रय केंद्र स्थापित है, लेकिन इस वर्ष धान क्रय केंद्र नहीं बनाए जाने से विभागीय अधिकारियों द्वारा शासन की मंशा को ठेंगा दिखाने का काम किया जा रहा है।
पिछले 25 वर्ष से हमारे क्रय केंद्र पर धान की खरीदारी होती थी, साधन सहकारी समिति गोड़सरा, और आज से 17 जनवरी 2014 को नहीं हुई, जिसमें एक किसान आत्मदाह किया और 60% तक जल गया था।
कहाँ पर?
तो इसीलिए हम लोग सरकार को, SDM साहब को एक पत्रक दिए हैं कि हम लोग की बात सुनी जाए और गंभीरता।
ये है कि हम किसान हैं, हमारा धान सरकारी क्रय केंद्र पर बिकना चाहिए। पिछले 20 वर्षों से 25 वर्षों से धान क्रय केंद्र खुलता है हमारे गांव में, लेकिन इस साल नहीं है, जबकि हमारे यहाँ जिला में सबसे अधिक धान होता है। क्रय केंद्र न खुलने से हम किसानों का बहुत आर्थिक क्षति होगा। राजनीतिक कारण क्या है, मुख्य रूप से सरकार के मंशा के अनुरूप काम कर्मचारी नहीं कर रहे हैं, अधिकारी नहीं कर रहे हैं।
किसानों के द्वारा अपना मांग पत्र सौंपे जाने के बाद उप जिलाधिकारी Sevary मोहम्मद कमर ने क्या कहा, आइए सुनते हैं।
Sevary तहसील के अंतर्गत 3 धान क्रय केंद्र बनाए गए हैं। 2 दिलदार नगर में है और एक भदौरा में है। अभी ये संज्ञान में लाया गया है, तो जो भी उचित कार्रवाई होगी इसमें की जाएगी।
Sevary न्याय पंचायत धान का कटोरा कहा जाता है सर, और इसमें एक भी धान क्रय केंद्र नहीं होना ये दुर्भाग्य की बात है। इस संदर्भ में आप क्या कहेंगे?
ये भी संज्ञान में लाया गया, अभी मेरे संज्ञान में आया है, तो इसको बात करके प्रयास किया जाएगा, अगर कि संभव हो तो एक केंद्र यहाँ पे भी दे दिया जाए।
MMC news के लिए Sevary से सुमन सिंह सकरवार की रिपोर्ट।
हमारी इच्छा है कि सत्यदेव ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में पढ़ने वाले सभी छात्रों की ओर से एक स्वयंसेवी छात्र संगठन का समूह तैयार किया जाए और उनकी लिस्ट तैयार हो। सब कर लीजिए कि जो स्वयंसेवी हमारे छात्र हैं, अध्यापक हैं, प्रिंसिपल हैं, उनके मोबाइल नंबर, उनके ब्लड ग्रुप विधिवत रखे जाएं और गाजीपुर जिले ही नहीं बल्कि बाहर से भी अगर कोई नीडी है, इस तरह का आवश्यक है तो हमारे प्रिंसिपल को वो फोन करे, उनकी सूची उपलब्ध कराए और निःशुल्क रक्तदान का एक कार्यक्रम पूरे देश के स्तर पर यह चलाया जाए। ये हमारी कोशिश है कि रक्तदान जिसे कहा जाता है वो अंत तक दान के रूप में ही उस नीडी व्यक्ति तक पहुंच जाए।